जैते हासिक दिन रहा इस शेत्र की जनता की बहुँ प्रसिक्षित मांग आज पूरी हो गई रीवा के नव निर्मित अंतर राजजी हवाई अड़े से हवाई सेवा का शुभारम किया गया यह सौगात परेटन तथा उद्योग साहित अनिश शेत्रों के विकास के महत्तोपूर है पीएम परेटन वायू सेवा के तहट भोपाल से जवलपूर होकर रीवा तथा सिंग्रॉली जाने वाली हवाई सेवा शुरू की गई भोपाल के राजा भोजी एरपोर्ट में आयोजित कारकरम में प्रदेश के मुखमंत्री डॉक्टर मोहन यादों ने एयर सिवा का शुभारम किया हवाई सिवा भोपाल से जवलपूर के डुमना विमान तल पर पहुंची इसके बाद एयर टेक्सी जवलपूर से प्रस्थान रीवा ओफिस सिंग्रॉली पहुंची एर टेक्सी के लिए टिकेट बोपाल इंदोर तथर जवलपूर एरपोर्ट पर मिलेंगे इसके लिए ओनलाइन टिकेट www.flyola.in से प्राप्ति किया सकते हैं एर टेक्सी के नियमित संचालन की समय सारणी जारी कर दी गई है रीवा से 6 आत्रियों ने सिंग्रॉली के लिए ओडान भरी इस दौरान डिप्टी सीम राजेंदर शुकले ने हरी जंडी दिखा कर प्लेन रवाना किया 6 सीटर इस प्लेन से रीवा के सिर्मोर विधायक ने भोपाल से रीवा की आत्रा की इस दौरान सभी ने खुशी व्यक्ति की साथ ही जल्द 72 सीटर प्लेन चलने की भी बात कही गई जबरपूर रीवा होते हुए सिंग्रोली तक की पीम श्री वायू परेटन सेवा लोगों को बहुत बड़ी सुधा देने का काम करेगा हम देख रहे हैं कि भोपाल से आने वाले लोग भी खुल थे अब यह 6 सीटर ही प्लेन है और यहां से सिंग्रोली जाने वाली भी सभी 6 सीटर भूख है यह बहुत बड़ी सुधा है और यह हमारे इस विंद के लाके को प्रदेश से जोड़ेगा श्री वायू पर्याटन से आज शुबारम होने जा रहा है उसके तहट मान्य मुख्यमंत्री महदे ने बोपाल से इस फ्लाइट को फ्लाइग ऑफ किया है जो फ्लाइट अभी बोपाल से जबलपूर आई है अब जबलपूर से वो फ्लाइट रिवा के लिए निकल गई है रिवा में जो पसेंजर स्वागत करेंगे और एक चुटा सा कारेक्टरम ली है पहली बात तो मैं माननी रहान मंत्री मोदी जी एवं हमारे मोहन यादर जी को बहुत बहुत दन्यवाद देता हूं कि हमारे विंद वासियों के लिए बहुत बड़ी सौगात करी है इसमें हमारा महा कोशल और कजवल कॉए बारा गाउं हमीरा वहां से मैं आया हूँ तो मैं अपने टरास्पोर्ट के कारूबार के लिए सिंघरओली जा रहा हूं कि यहां पर जो कि हमारे सिंघरओली जो रस्ता है वह खराब दूर तो आज हमारे मंत्री जीने से सवगात दी हवाई जहाज की मैं उस हवाई जहाज का पहला यात्री हूं